स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। अब दोस्तों निवेश करने की जब बात आती है म्यूचुअल फंड plan के अंदर, तो लोगों को लगता है कि यहाँ पर उन्हें सालों तक पैसे को निवेश करना होगा, तब उनके पास एक बड़ा फंड हो पाएगा। या फिर बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो लमसम पैसा निवेश करके आठ दस साल वेट करते हैं, उसके बाद ही वो अपने पैसे पर एक अच्छा रिटर्न बना पाते हैं। ऐसे बहुत सारे निवेशक हैं जिनका ये सोचना होता है कि Mutual Funds में आपके पैसे पर रिस्क बहुत ज़्यादा हो जाता है, लेकिन जब तक आप Mutual Funds के अंदर एंटर नहीं होंगे तब तक आप ये नहीं पता कर पाएंगे कि Mutual Funds कैसे काम करता है, यहाँ पर आपको कौन-कौन से ऑप्शन मिल जाते हैं, या फिर यहाँ पर आप कैसे एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। उसके लिए आपको पहले उतरना होगा फील्ड में, यानी कि म्यूचुअल फंड के मैदान में। अगर आप Mutual Funds में उतरते हैं तब आप ये देख पाएंगे कि यहाँ पर आपको अलग-अलग ऐसे ऑप्शन भी मिल जाते हैं जहाँ पर आपको हर महीने एक इनकम भी हो सकती है, यानी कि यहाँ पर आप जिंदगी भर एक इनकम भी शुरू कर सकते हैं और उसके साथ-साथ आपका जो पैसा होगा वो भी लगातार बढ़ता रहेगा। लेकिन बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि अपने पैसे को लमसम जब ज़्यादा पैसा आता है कहीं से तो उसे बैंक एफडी में डाल देते हैं। सात साढ़े सात परसेंट ब्याज दर उन्हें मिल जाता है। आठ दस साल अगर उनका टारगेट होता है पैसे निवेश करने का तो वहां पर उन्हें एक अच्छा खासा अमाउंट ब्याज दर के रूप में मिल जाता है। लेकिन अगर आप इसे महंगाई दर यानी इन्फ्लेशन रेट से कंपेयर करके चेक करेंगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि आपने जो पैसा निवेश किया और जो आपने प्रॉफिट कमाया है उस पर आपको कुछ भी बेनिफिट नहीं मिला है। यही वजह है कि आपको जब भी निवेश करना है और अपने पैसे पर अगर रिस्क ले सकते हैं थोड़ा बहुत, तो आपके पास Mutual Funds में बेहतरीन ऑप्शन मिल जाते हैं। और आज इस वीडियो में HDFC की एक ऐसी scheme के बारे में हम बात करने वाले हैं दोस्तों, जिसके बारे में अगर आप जान लेते हैं तो यहाँ से आप अट्ठाईस हजार रुपये, जी हाँ अट्ठाईस हजार रुपये की MONTHLY INCOME अपने बैंक अकाउंट में सीधा स्टार्ट कर सकते हैं। और ये जो इनकम होगी ये आपको एक दो महीने नहीं आएगी, बल्कि जिंदगी भर ये अट्ठाईस हजार रुपये की इनकम आपके बैंक अकाउंट में आती रहेगी। और इसके साथ साथ ऐसा नहीं है कि आपने जो पैसा निवेश किया वो आपको वापस मिलेगा, बल्कि वो पैसा भी आपको कई गुना होकर वापस मिलेगा और उसकी वैल्यू करोड़ों रुपए में पहुंच जाएगी। लेकिन इसके लिए आपको दो काम करने हैं। पहला, आपको पेशेंस के साथ लगातार निवेश रखना है और दूसरा काम यह है कि यहाँ पर आप अपने टारगेट को कम से कम सात से दस साल का लेकर चलें, क्योंकि Mutual Funds में आपको शॉर्ट टर्म के अंदर करेक्शन जरूर मिलेंगे। अगर पिछले दस साल में आप किसी भी म्यूचुअल फंड plan का चार्ट देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर आपको बहुत बार करेक्शन मिले हैं। लेकिन अगर आपको इन करेक्शन को फेस करना है और आपको एक बड़ा फंड बनाना है तो फिर आपके पास ऑप्शन है म्यूचुअल फंड के अंदर ऐसे फंड में जहां पर आपको एक स्टेबल रिटर्न लगातार सालों तक मिला है। और आज भी अगर आप पैसा निवेश करते हैं यहाँ पर swp ऑप्शन यानी कि सिस्टमैटिक विड्रॉल plan के अंदर, यानी कि एक सिस्टम से सीधे आपके अकाउंट में हर महीने अट्ठाईस हजार रुपये आते रहेंगे और यहाँ पर ये पेंशन जिंदगी भर आपको मिलती रहेगी। या फिर अगर आप चाहें तो इस पैसे को हमेशा तक निवेश करके रख सकते हैं, जब तक आप जीवित हैं तब तक लगातार ये पैसा आपको मिलता रहेगा। उसके बाद पीढ़ी दर पीढ़ी भी इस पैसे का फायदा आप उठा सकते हैं।
यानी यहाँ पर mutual funds में SWP एक ज़बरदस्त ऑप्शन ऐसा है जिसके अंदर लगातार एक इनकम आप स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा plan में से अगर आपको SWP के लिए बेहतरीन plan पिक करना है तो उसके लिए आपको सारे ही क्राइटेरिया फॉलो करने होंगे। पहला, ऐसा फंड जिसने लगातार एक अच्छा रिटर्न दिया हो। दूसरा, फंड के अंदर अगर बड़े-बड़े करेक्शन आए हैं, उन करेक्शन को फेस करने के बाद फंड ने कैसा रिटर्न दिया है। और तीसरा, यहाँ पर आने वाले टाइम में फंड के अंदर पोटेंशियल ग्रोथ है या फिर नहीं। अगर ये सारे पैरामीटर्स एक फंड फॉलो करता है और यहाँ पर आप पैसा निवेश करते हैं तो फिर आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप हर महीने एक इनकम का फ़ायदा ज़िंदगी भर उठा सकते हैं। तो दोस्तों, HDFC की हम जिस scheme के बारे में बात कर रहे हैं उसकी पूरी डिटेल्स समझेंगे इस वीडियो में और कैलकुलेशन करके देखेंगे कि अट्ठाईस हज़ार रुपये की इनकम के लिए कितना पैसा आप निवेश कर सकते हैं और कितने साल तक आपको ये इनकम हो सकती है। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं scheme की। तो यह है HDFC का E L S tax saver fund direct plan growth. दोस्तों, इस फंड के अंदर टैक्स सेविंग के साथ साथ फंड ने लगातार एक अच्छा रिटर्न दिया है। फंड ने कई बार बड़े करेक्शन फेस किए हैं, चाहे से 2020 कोरोना लॉकडाउन के टाइम की बात करते हैं या फिर 2023 के करेक्शन की, लेकिन उसके बावजूद फंड का लगातार रिटर्न एनुअलाइज 16.35% से ज़्यादा है। लास्ट फाइव ईयर की बात करें तो फंड ने रिटर्न दिया है 20% का, लास्ट थ्री ईयर में रिटर्न है 27% का, लास्ट वन ईयर का रिटर्न 47% का और सिक्स मंथ में शानदार 20% से ज़्यादा रिटर्न है। अब दोस्तों, यहाँ पर इस फंड के अंदर 16% का रिटर्न लगातार आपको 15 साल से मिला है और इतना ही रिटर्न यानी कि 16% का रिटर्न आपको आने वाले टाइम के अंदर भी मिल जाता है। यहाँ पर आप 28 लाख रुपए लमसम निवेश करते हैं, इस पर इनकम शुरू करते हैं अट्ठाईस हज़ार रुपये मंथली की और आप स्टार्टिंग 6 साल के लिए पैसे को निवेश करते हैं तो 6 साल में 28 लाख रुपए आपने जो निवेश किए हैं उसकी वैल्यू बढ़कर पैंतीस लाख नब्बे हज़ार की होगी और यहाँ पर अट्ठाईस हज़ार रुपये मंथली के हिसाब से आपके अकाउंट में 6 साल में बीस लाख सोलह हज़ार रुपये का अमाउंट आ चुका होगा। लेकिन अगर आप 12 साल के लिए पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ पर 28 लाख रुपए की वैल्यू बढ़कर पचपन लाख पंद्रह हज़ार रुपये की होगी और यहाँ पर अट्ठाईस हज़ार रुपये मंथली के हिसाब से कुल चालीस लाख बत्तीस हज़ार रुपये का विड्रॉल अमाउंट आप ले चुके होंगे। लेकिन अगर आप 18 साल के लिए पैसे को निवेश करते हैं, अट्ठाईस हज़ार मंथली के हिसाब से कुल साठ लाख अड़तालीस हज़ार रुपये का आपको विड्रॉल मिलेगा और यहाँ पर आपकी 28 लाख की वैल्यू बढ़कर अब एक करोड़ दो लाख रुपए से ज़्यादा की हो जाएगी। लेकिन अगर आप 24 साल तक पैसे को निवेश कर देते हैं तो यहाँ पर आप 28 लाख रुपए की वैल्यू बढ़कर दो करोड़ सोलह लाख रुपए की होगी, जबकि अट्ठाईस हज़ार मंथली के हिसाब से आपको अस्सी लाख चौंसठ हज़ार रुपये का विड्रॉल अमाउंट मिल जाएगा। लेकिन तीस साल में दोस्तों आपको कमाल का रिटर्न मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर अब आपके पैसे यानी अट्ठाईस लाख रुपए की वैल्यू बढ़कर चार करोड़ चौरानवे लाख रुपए से ज़्यादा की होगी और अट्ठाईस हज़ार मंथली के हिसाब से आपको कुल विड्रॉल मिलेगा एक करोड़ रुपए का। यानी कि यहाँ पर आपने दो बेनिफिट हासिल कर लिए, लगातार आपको एक इनकम होती रही और इसके साथ साथ आपका पैसा भी बढ़ता रहा। लेकिन दोस्तों अगर हम इस E L S tax saver fund के पोर्टफोलियो की बात करते हैं तो यहाँ पर कुल मिलाकर 43 कंपनी शामिल हैं पोर्टफोलियो के अंदर जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। इसमें अगर हम टॉप होल्डिंग की बात करें तो H D F C bank, I C I C I bank, Axis bank, Cipla, Bharti Airtel, H C L technology, Hindustan aeronautics, यानी कि एक से एक दमदार कंपनी पोर्टफोलियो के अंदर शामिल है। और दोस्तों इन कंपनियों ने लगातार जो प्रॉफिट है वो काफ़ी अच्छा दिया है, जिसकी वजह से पोर्टफोलियो में हमें एक बेहतरीन ग्रोथ लगातार देखने के लिए मिली है। फंड के एनवी का प्राइस एक हज़ार चार सौ पाँच रुपये है, यानी लमसम अगर आप पैसा निवेश करते हैं तो आपको करंट एनवी के प्राइस से यूनिट मिल जाती हैं। इसी पर प्रॉफिट या लॉस मंथली बेसिस पर आप देख सकते हैं और इसी प्रॉफिट से ही आपको मंथली बेसिस पर पे आउट मिल जाता है। फंड की रेटिंग शानदार फोर है। चौदह हज़ार सात सौ बावन करोड़ रुपए फंड का यूएम है और फंड के अंदर एस डब्ल्यू पी में आप पाँच सौ रुपये मिनिमम विड्रॉल से निवेश कर सकते हैं। इक्विटी के अंदर इक्यानवे परसेंट पैसा यूज किया गया है और कैश में एट पॉइंट सिक्स परसेंट। जबकि इक्विटी सेक्टर लोकेशन की बात करें तो यहाँ पर फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर अड़तीस परसेंट पैसा, अदर सेक्टर के स्टॉक में बाईस परसेंट, हेल्थ केयर में चौदह परसेंट, टेक्नोलॉजी में टेन परसेंट, यानी कि यहाँ पर सारे ही सेक्टरों के अंदर जो बेहतरीन सेक्टर है उनके अंदर ही पैसे को निवेश किया गया है। फंड का बीटा ज़ीरो पॉइंट एट सिक्स है, यानी एक से कम, यानी फंड के अंदर कम रिस्क के साथ प्रॉफिट काफ़ी बढ़िया मिला है, जबकि एक्सपेंस रेशियो खर्चा फंड का वन पॉइंट ज़ीरो नाइन परसेंट है। फंड के अंदर एग्जिट रोड निल है, यानी यहाँ पर आप अपने पैसे को कभी भी निकाल सकते हैं। इसके अलावा टैक्स की बात करें, लॉन्ग टाइम आप पैसा निवेश करते हैं तो आपको सिर्फ दस परसेंट L T C G tax देना होगा। रोशनी जैन और ध्रुव फंड को मैनेज कर रहे हैं। दोस्तों H D F C M C की हम बात करते हैं तो टोटल एसेट के हिसाब से सेकंड नंबर पर रैंक है इस फंड हाउस की। यहाँ पर ई यू एम काफ़ी बड़ा है इस एम सी का और काफ़ी पुराना ये एम सी है। तो दोस्तों एस डब्ल्यू पी ऑप्शन में अगर आप Mutual Funds के अंदर पैसे निवेश करते हैं तो MONTHLY INCOME के साथ साथ हम अपने पैसे को कई गुना तक बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर शॉर्ट टर्म में आपको करेक्शन मिल सकता है, लेकिन अगर आपका टारगेट लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का है तो यहाँ से आप MONTHLY INCOME के साथ साथ एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप ज़रूर बताइए। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।